स्वागत है आपको ग्यापन इकडिम के इस वीडियो में इस वीडियो में आपको वही मैथमेटिक्स का फिर से नहीं चोड़ ले करके आ हैं इस वीडियो में आपका जितना भी ले करके यानि 6, 7, 8 और 9 लेशन का जितना भी important question बना है multiple choice जो आपके previous year में भी पूछा गया है वो पूरा का पूरा इसमें important question मौज़ूद है और इसको सबसे पहले किसी भी chapter को start करने से पहले इसमें हम basic बताएं कि उसका basic funda क्या क्या है उसके बास से basic बताते हुए फिर relation को मतलब एक-एक multiple choice इसको हम समझाएं तो इसको गौर से देखी है क्योंकि अगर आप कभी mathematics नहीं पड़े हैं तो उसका पहले basic समझने जीगा उसके बास से question करा हैं वो चीज़ आप जब समझीएगा तो जाके एक-एक question दिमाग में आपका fit हो जाएगा तो बीना दे करके चलते हैं वीडियो देखने question सुरू करने से पहले हम लोग यह देखने इसका कुछ basic देखने बीना basic देखे हम लोग इस question को बना नहीं शकते हैं बहुत सारा mystic होगा इसका basic कम जोड़े उसके लिए तो बहुत जरूरी है देखे यहां दो ठो तिरभूज है एक यह हो इन दोनों तिरभूज में अंतर क्या है कि यह दोनों तिरभूज एक ही रूप का है यानि दोनों तिरभूज समरूप है यह वाला तिरभूज और यह वाला तिरभूज समरूप है यानि एक ही रूप का है लेकिन इसका लंबाई चोड़ाई बराबर नहीं है देखे यह ब लेकिन इसके height में क्या है? छोटा बड़ा अंतर है, इसलिए सिर्फ रूप में समान है, इसलिए इसको सम रूप कहा जाता है, एक होता है सरवांग सम, यानि कि सब कुछ उसका बराबर ना चाहिए, दो तिरवुज दो तिरवुज का हर एक पार्ट इसके हर एक पार्ट से बर हpir न चाहिए जोकि हम लोग चोटा से डिजाइनिंग रखते हैं और एक राता है तो हम क्या करते हैं जो हमारे पास्ता आञ्ल पESता है वाला ताज मौहल का एक हऍं़िए एक ही रूप का है तो से क्या बहने यह दोनों क्या एक यह दुसरे के शौम रूप है वो सरवांग्सम नहीं है जितना बड़ा वो ताजमाल है उरिजिनल उतना बड़ा तो हमारे पास थोड़े न रहता है तो वो सरवांग्सम नहीं है क्या है समरूप है एक ही रूप का सिर्फ मिलता है अब देखिए जब कोई तिर्भूज सरवांग्समरूप होता है तो देख क्षेतरफल और इस दोनों का तिर्भूज का छेतरफल अगर उसको अनुपात में करें अनुपात का मतलब अब बट्टा समझेगा बट्टा में किजिगा तो यह कैसे होगा वह यहां पर संगत भूजाओं के वर्ग के बराबर होता है यानि मेरे कहने का मतलब है यहां पर इसमें हो जाएगा bothka에 वर्ग के बराबर होता है यही एक भूजा कितना है तेन ग्धोज के इसके वर्ग इसका वट जिस्छी और इसका वर्ग यहां रिक्षें दीज़्धे गुजा निकाल होता है इसमें न्युक्रते रहता है कोन तो मनिदे की एचित फाल दे दाइं इसका बर्गमूल होता है 3 और इसका बर्गमूल होता है 4 तो यह बhrगमूल सुस्टन जाici आएगा यह Na आदमें इसको समझेंगे ठीक है क्योंकि इस पर कोश्चन आएगा तब समझेंगे तो मज़ आएगा यहां पहले को देखते हैं एक नमर को सिर्फ क्या है बाबु इसका रूप समान यहां पर देखिए दूगो समरूप देखिए इसकी संगत भूजा का अनुपात दे दिया ह यहां भूजा जितना भी है इसका अनुपात सिर्फ दे दिया है ठीक है आप पूछ रहा है छेत्रफल कितना होगा तो आपको तो फर्मूला पता है जहां भूजा है वहां भूजा भर दिजिए और छेत्रफल अपने से अनुपात में निकल जागा देखिए कैसे अब यह बड़ा वाला के एरिया और चोटा वाला के एरिया क्या होता है यानिकि भूजा का अनुपात होता है तो 4 बूटा नो का स्कॉकाइर हो जाएगा ठीक है इसके वर का बट dairy ड़ी सोटा वाला और बड़ा वाला का अनुपात Но the 강 चार्चUU सोलiph बटा इसको प्लीज पूरा शेयर किजिए क्योंकि ये पूरा का पूरा जितना बार एक्जाम में पुछा गया है, आपका प्रिवियस येर, आपके गाइड और आपका जो भी इंपॉर्टेंट कोस्चन बनाएं, उसी का हमनी चोड मैथमेटिक्स में ले करके आएं, यहां यहां पे भी क्या दिया था, संगत भूजा दिया था और क्या पुछा था, छेतर फल पुछा था, तो हमने क्या किया, इसका एसका स्क्वायर करदिया चार्चों का 16 और 89, 81, तो वैसे ही ये भी कर दो, यहां पे क्या हो जाएगा, देखिए, तिन तरीका, 9 और 50, 25 यहादि यहां पर क्या होगा इता है यहां बड़ यहां चोटा ओला आ यहां होता है दोनों भूजा ले सकते हैं क्या दिया इसमें इसमें ब्रस्काइर यहां चैप ब्रसे और पार यहां पर रिधो एक सो ही इस और देख़े इधर लिखिएगा आप AB बटा BC का स्क्वाइर जब यह स्क्वाइर इधर जाएगा तो यह रूट में हो जाएगा तो 64 का वर्गमूल होता है 8 और 121 का वर्गमूल रूट से निकलेगा तो गया होगा तो अभी बता है अगर छहता है बड़ा वाला एक माने कि बड़ीप इसका च्वाइर तक शोटा वाला ₹ इतना कर दिया है 9-9 बट्ठा स्क्वाइर होता है यह 9 बट्ठा फौर हो जाएगा जब यह स्क्वाइर इदा जाये गाता रूट में होगा इसका वर्मूल होता है तेन इसका दो तो तीन बट्ठा 2 तीन अनुपाद 2 इसका Amazon तीन बट्टा दो का मतलब समझते हैं तीन बट्टा दो अगर यह नहीं कटता है तो इसको अनुपात में लिखते हैं तीन अनुपात दो आपका एंसर कौन हो जाएगा भी ठीक है उम्मीद कर रहे होंगे कि आपको समझ में आ रहा होगा अगला कोश्चन देखिए यह कटा हो सकता है लेकिन रूप समाने उसका छ्चेत्रफल दिया है कितना नाइज एक का छैटरफल 9 हैं और दुसरे का छ नहोंगि श recreation है और उसमें बोल एरिया का मतलब सम्रूफ यह स्ते इतने इतना लिए यहां बड़ाओ यहां लेक्षồ ओर लाका एक एक मान लेकी एरिया कितना है नाइन है ठीक है आये कि इतना है 16 थेक्ड़ा बड़ा उपर नीचे हो गया है ठीक है अब देखिए बीसी नहीं पता है को इसे नहीं पता है लेकिन यह तो पता है ना 4.2 है तो यहां देखिए यहां लिख दीजेगा BC और यह लिखेगा 4.2 जब यह होता है बीच में equal to तो तिर्चा तिर्चा तिर्ची गुणा करते हैं जब हम तिर्चा या फिर एक और काम किजिए आप इसका तो स्कॉयर है ना स्कॉयर को इधर वेजेगा तो रूट में हो ज हमता है इधर बचा BC बटा स्कॉयर तो हट गया है 4.2 अब क्रॉस मल्टिप्लाई आप यहां से कर सकते हैं जब 42 में 3 से मल्टिप्लाई कि जिएगा तो कितना होगा तीन दूना च्छे और चारतियां 12 126 अब बटा में कितना होगा 4 जब 126 को कटाईएगा तो आपका एंसर देखिए तो कहीं दिया है 3.15 वहीं आपका एंसर हो जाएगा तो यहां देखिए आप 3.15 दिया है अगला कोस्टन अब यहां यह कोस्टन को देखने से पहले थोड़ा साम लोग बेसिक समाझ लो यह उपर वाला बेसिक यह वाला देखिए अगर कोई तिरभोज है थेक है जिसमें 3 को भोजा और फिगर बंद हो उसके बीच में 1-2-1 यह दोनों पैरलल हैительно मतलब होता है सामनांतर हैile होगा समान होगा जितना चोड़ाई यहां सब छोड़ाई क्या हो समान हो से पुलते हैं शमनांतर लाइन जब यह लाइन समनांतर होता है तो यह वाला लाइन का कई इस गोड़ोल होता है आप लिख सकते हैं जब समनांतर होगा तो एडी यहां लिखा भी है आपको क्या इसमें लिखना है एडी बटा बी डि यहां देखिये डी यहां पे लिख सकते हैं और एडी बटा थोड़ा समिश्टेक हुआ है सभी से आपको हम समझा दें यह था करके ऐसे देखिए अगर यह लाइन क्या हो पैरलल हो समनांतर हो ता आप लिक सकते हैं यह पे AD बटा BD और लिख सकते हैं AE बटा EC यहां यह भी लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं AD बटा पूरा AB ठीके और AE बटा पूरा AC ठीके जो इधर लेंगे वो इधर भी लेना पड़ेगा अगर आप इधर लेते हैं AD और फिर लेते हैं जैसे ले लिए आप ad और फिर लेते हैं आप ab तो वही काम एक बार छोटावाला कॉपलने आप भी आधा यृदा नेना पड़े往 डी बी और एई बटा इसी यह लिया है यहाँ ठीक है तो इसी हिसाब से कोस्टन सब बनेगा यहाँ पर देखिए six number से six number question है दियेगा चीतर में यह और यह लाइन दोलों क्या है डी और यहाँ इसको side करते डी और बी सी लाइन यहाँ दिया है कि parallel है parallel का symbol ऐसे होता है a से d, a d कितना है? 2, b से d कितना है? 3 और क्या दिया है a से e, a e कितना दिया है? 1.6 अब पूछा है यह तो आपको अभी बता है इतना बटा इतना केजिए यह निकलना है और फिर इतना बटा इतना कर दीजिए जैसे कि यहाँ हम देखिए कैसे कर रहा है यहाँ हम लिख रहा है इतना बटा इतना मने दो बटा तीन बराबर a e, a e कितना है? 1.6 अब बटा में e c नहीं पता है तो छोड़ दो वह ही तो निकालना है e c यह उपर उपर कट सकता है 2.8 16 पॉइंट में है पॉइंट एक अंके बाद यहाँ पे है तो यहाँ भी हम लोग एक अंके बाद पॉइंट अब तिरिचा तिरिची गुणा किजिएगा तो यहाँ पे कितना होगा? 83 का 24 यहाँ गु इसपर है और सब प्रिवियस एयर में पुछाए का इसलिए गौर से देखेगा यह वड़ आपको दे दिया है यह वला दे दिया है ठीक है और पुछार यह दिया है और पुछा 15 कितना होगा ठीक है इसमें आपको Bonds को निकालना है कि B можем कैसे निकालेंगे आप देखेगा सेम हो ऐसे ही काम करेंगे जब यह दो बट्टा हम 6 लिख सकते हैं तो इसको हम 3 बट्टा बराबर में यह कुछ नहीं है तो 20 लिख दो अगर यहाँ पर हम कटा दें अच्छा रहेगा तो यह हो जाएगा 2, 3, 6 जब बीच में बराबर हो तो 3, 3, 3 गुणा तो यह B आ जाएगा इधर ठीक है यानि कि X मान ले जो भी मान ले तो यह जाएगा भी और यह जाएगा तीन तरीका 9 देखिए अगर आपको 9 इंसर दिया है तो आपको वही एंसर सही हो जाएगा अगला कुस्चन आप ध्यान से इसको देखते चलिएगा ठीक है अगला कुस्चन है भूजा A B और A C को करम से इस परकार करती है मतलब परकार है कि यहां समझेए A B C में P और Q ऐसे है कि B C लाइन P Q के सामनांतर है तो यह हो जाएगा P और यह हो जाएगा Q इस लाइन का नाम तो अभी बताये थे जब P और Q तो यह सब बराबरे भाग में बटेगा तो A P कितन है A से लेके P तक दिया है 3 उसके बाद से B से P तक यानि कि B P कितना दिया है 2 और A से लेके Q तक वाला लाइन दिया है 6 अब पूछा क्या है यह लाइन तो बटा कर दिजिए 3 बटा 2 बराबर 6 बटा यहां पर नहीं पता है तो QC ही लिख दीजिए C Q या QC और यहां आप 3 दूना च्व कर दिजिए क्रॉस मल्टिप्लाइ कि जिए तो दूना कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा यहां पर आपको देख सकते हैं इसको यहां इस को समझेंगे ABC एक तिर्भूज है और DEBC के पैरलल है तो सबसे पहले हम एक तिर्भूज बनाते हैं बड़ा सा एक तिर्भ निंग होता है AD बटा DB मतलब यह वाला बटा यह वाला यहां से यह तक AD बटा DB और बराबर में होगा AE बटा में हो जाएगा E से C आप देखिए यहां पर AD दिया है AD कितना है 5 है और यह BC B से D कितना है यहाँ पे दिया है 3 तो आप लिख सकते हैं इसके जगह पर 5 बटा 3 और यहाँ पे A E बटा E C भी लिख सकते हैं ठीक है तो वताइए A E बराबर 5 आया यह भी 5 हो गया और E C बराबर कितना है 3 आया तो यह भी 3 हो गया यहाँ दोनों यह आप उसमें क्या हो गया बराबर और question क्या पूछा गया है कि A E यानि कि A B C वाला में यहाँ जो E है यहाँ D है तो पूछा गया है A E कितना था यह 5 था तो यह भी कितना हो जाएगा 5 और उसके बाद क्या पूछा गया A C तो यह कितना था 3 था तो यह भी 3 था तो A से C यानि A E बटा A C A E कितना हो जाएगा तो A E आपका हो जाएगा 5 और A से C तो 5 यह और 3 यह 5 और 3 आठ यानि 5 बटा 8 आपका एंसर हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए तो कहीं 5 बटा 8 दिया है यहाँ पर C number दिया है अगला कुश्चन देखिए अगला कुश्चन यह तो बहुत असान है देखिए कह रहा है कि एक तिर्भूज बनाना है ठीक है A B C एक तिर्भूज बनाना है जिसमें A B Square बरबर B C Square प्लस क्या होना चाहिए A C Square चाहिए तो हमने एक बना दिया तिर्भू जैसे और देखिए उसे इसाफ से रहा है कभी भी कॉन का स्क्वाइर कैसे निकलता है तो इन दोनों को जोड़ना पड़ता है तो देखिए यहां जोड़ दिया है कि यह वाला A B है A और B और यह हो जा अगला कुश्चन है कर रहा है कि एक शंबाहू तिर्भूज की भूजा दिया है संबाहू का मतलब बता है जिसकी सभी भूजाएं बराबर हो तो सभी भूजाएं बराबर हो तो एक हमने तिर्भूज बनाया जिसकी भूजाएं है 2A 2A और 2A सब भूजा बराबर है तो सब से लंब निकालना है तो बताए जब यह लाइन पूरा टू है तो आधा यह यहां से यहां हो गया तो सिर्फ ए बचेगा तो पुछागा है कि यह जो लंब है कितना हो गया तो वही बात है पैथागोरस फर्मुले लगा यह और यह आपको निकालना हो तो इसमें से इसको घटा दिये जाता है यानि की अंडरो टू ए מी से घटा दिये जाता है एस्क्वैर तो यह हो जाएगा दो-dun-n4a em-2- ear- przukan चर्म ऐस आई जाएगा तो बच अगला कुश्चन देखिए अगला कुश्चन है ABC में AB और AC के अमध्य बिंदू D और E है इस परकार से यह दोनों पैरलल होता है तो यह दिया है तो यह निकलना है यह भी असान है देखिए कैसे हम बना रहे हैं सबसे पहले एक तिर्भूज ABC एक ABC बनाएं और AB और AC क्या है इ ठीक है अब बोला जा रहा है कि BC इसमें दिया है कौन दिया है BC BC कितना दिया है आठ दिया है पुछा ये टब ये कितना होगा तो आप अगर formula और theorem अगरा कुछ पढ़े होंगे तो एक चीज़ आपको पता होगा theorem में कुछ ट्रीक होता है कि अगर कोई तिर्भूज का ये क एंसर यह आपका सही है ठीक है यह आपको एक एक थियोरम आपको पढ़ना पड़ेगा लेकिन फिर भी हम समझाने की कोशिस किये हैं किसी तिर्भूज एक तिर्भूज हम मान ले रहा हैं ए बी से उसमें ए बराबर 90 अब देखे तो इस ताइब का फिकर नहीं मानेंगे क्योंकि एक कितना मानना है 90 तो चलिए हम लेते हैं यहाँ पर ऐसे जिसमें 90 डिगरी और इसको मानते हैं ए ठीक है तो ए यह मानेंगे तो जाहिर सी बात है जिसमें बी सी कितना है बी से सी 13 है और ए से सी एसी कितना है 12 है तो पुछा है ठीक है यहाँ पर बी सी दिया है और एसी दिया है तो यहाँ एसी का मान नहीं यहाँ एबी का मान तब निकालने को बोलेगा ठीक है तो एबी कितना होगा यह पुछा है तो आप कैसे 179 माइनस कितना हो जाएगा 144 179 में से 144 गटेंगे तो पचीस हैगा पचीस का वर्गमूल पांच होता है तो यहां पर अपका सी सही हो जाएगा अगला कुस्चन देखिए अगला कुस्चन है तिर्बुज ए बी सी में बी सी को डी तक बढ़ाए गया हमने बना दिया एक ए बी दस दिगरी दिया है ठीक है और उसके बासे बी ये सी ययनकि बी एक इसी में ये वाला एउंगल कितनादिया है 57 डिगरी दिय कि आए uh यहां से यहां जब 110 डिगरी यह दिया है यह कितना दिगरी के पूरा एक लाइन पर 180 डिगरी के कोण बनेगा तो बताइए 180 में से यहां से 110 घटा देंगे तो यह कितना बचेगा तो 180 में से जब 110 घटाएंगे तो यह 70 डिगरी होगा आईए कितना डिगरी है 57 डिगरी है तो बताएए जब तीरभूज में तीनों एंगल का योग 180 होता है यह हो गया 57 यह हो गया आपका 70 तो 57 और 70 आप add कर लिजेगा आप तो आपका बचेगा में भी 35 बचेगा ठीक है आपका एंसर इसमें 35 होगा आप देख लिजेगा अगला कुश्चन देखिए अगला कुश्चन है यहाँ पे सम दीबाहू तिरभूज ABC में यह को सम दीबाहू का मतलब क्या होता है सम माने बराबर दीव माने दू अब बाहू माने भूजा जिसका दूगो भूजा बराबर हो यानि ऐसे हम बनाते हैं यह वाला दोनों भूजा आपस में क्या है बराबर है ठीक है अब उसके बाद से कह रहा है कि ABC यानि कि ABC ऐसा बनाना है तिरभूज ठीक है जिसमें AC और BC बराबर हो ठीक है यानि AC और BC बराबर हो तो यहाँ पे कितना ड आप इसको डीपली समझना पड़ेगा क्योंकि समझाने में काफी लॉंग मेथड लेगा जब यह दूगो लाइन बराबर और लेडी है तो आप चोच सकते हैं कि मालेजिए कि a b a square बराबर लिखा जाए आपका a c a square पॉलस b c a square जब यह दोनों बराबर हो तो हम a c के जगपे b c या फिर b c के जगपे a c लिख सकते हैं ठीक है क्योंकि आई किस फर्मूला में होता है तो यह हमेशा 90 डिगरी के फर्मूला में होता है ठीक है क्योंकि समकोंड तिर्भूज में ही पाइथा गुरस फर्मूला लगता है इसके सिवा कही नहीं लगता है अगला कुश्चन है किसी तिर्भूज के दो कोणों का योग सबसे पहले समझें वह जोड़ने के बाराबर आएगा दों को जोड़ने के बाद 1759 तो आपको यह हो जाएगा यह sih आपको दिख जा रहा है पूरा बनानी की जरुएते नहीं है यह frog अगला कोश्चन देखिए अगला कोश्चन है किसी तिर्भूज के तीनों लंब यानि कि तीनों लंब को मिलाने पर उसे क्या कहा जाता है बिंदू को मिलाने पर तो यह देखिए तीर्भूज है तीनों लंब को मिला यहां से यह मिलाएगा लंब यहां पर मिला यहां पर मिल चैनि अगला कुस्चनियु इस यहां तु सब और जो जाएगहो तो बताएσक क्या होगी doğru पुरा बारा है तो आधा हो जाएगा तो और लगा दीजया उट वाला तो 122 में से 262 घटा दिजेगा रूट में कितना आएगा तो ये एक बार हम घटा के आपको दिखा भी दे रहे हैं अंडरूट 122 में से आप 6 का 2 घटाईएगा ठीक है तो ये हो जाएगा 122 रहां 144 आप माइनस में हो जाएगा 36 आप घटाईएगा तो कितना होगा 14 में से 6 जाएगा 6 के बाद 6 और 6 बारा आठ बचेगा ठीक है और यहां बचेगा कितना तीन तो तीन में से 3 जाएगा 0-1-108 अजब इसको रूट से निकाले गता आएगा 6 रूट 2 सौरूट 3 आएगा सौरी और से देखिएगा उसी टाइप के फर्मूला टाइप किस तरह से इसमें कोश्चन पुजाएता और यह कोश्चन पूरा वी वी आई है जितना भी कोश्चन है सब कोश्चन आपके एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि पूरा यह बिंदू का निर्देसांग यानि कि मालेजे के एक लाइन हो गया ही ठीक है इधर का निर्देसांग 3,4 और इधर का निर्देसांग minus 3,8 इसके मध्य बिंदू यानि बीच में एकदम इसका अगर बिंदू निकलना हो कि यहाँ से यहाँ तक और यह बीच में बिंदू कौनस होगा तो उसका क्या फर्मूला है तो मध्य बिंदू का फर्मूला होता है मद यह बिंदू का फर्मूला होता है x1 प्लस x2 बाइ 2 और y1 प्लस y2 बाइ 2 तो यहां देखिएगा फर्मूला वो भरेंगे तो कैसे answer है x1 कितना है 3 है पहला वाला को x1 बोलते हैं दूसरा x2 sorry y1 इसमें हो जाएगा यह x2 और यह y2 तो हो जाएगा x1 प्लस x2 कितना है माइनस में 3 और बटा में हो जाएगा 2 और कमा यहां पे हो जाएगा y1 प्लस y2 और बटा में हो जाएगा यहां पे 2 यह तो 3 से 3 0 जाएगा तो यह पूरा का पूरा हो जाएगा 0 और यह 8 और 4 कितना होता है बारह और बटन हो जाएगा दो दो छक बारह यानि जीरो कमा छो इसमें अगर कहीं option दिया है तो option D आपका सही होगा ठीक है उमीद करें हो कि आपको समझ में आ रहा होगा और वैसे भी formula आपको याद करने का तरीका हम बता दिया है यहां देखिए अगला question है इसके बीच की द साहल मन लेते हैं इसको इसके बीच हैं यहां से यहां तक कितना दोरी है उपर वाले formula में था कि इसके बीच वाला दोरी निकले यहां परी कि point कहां पर आएगा मालने जी कि यहां पर आएगा तो यह लेकिन इस question में है कि यहां से यहां तक की दूरी क्या है तो दूरी का formula होता है यहां पर x2 minus x1 का whole square आप plus y2 minus y1 का whole square ठीक है लेकिन थोड़ा सा इसमें answer mistake दिया है आप निकालेगा इस formula से x2 minus x1 से 12 कितना है minus one यही है x2 और chegar तो मैंनस एक फर्मूला में होता है हो यहां का मायनस प्लस में 6 बैट स्क्वाइर हो जाएगा यहां पुल टू कितना है थिरी और वाइन माइनस 7 हो जाएगा यहां पर 6 का स्कौयर माइनस में 4żen देखिए अगला कुम नहीं है कि यह इंपोर्टेंट है यह वी वी आई कोश्चान है देखिए बिंदु यहां पर आप सोच में पढ़े जाए कि दोठो तो बिंदु दिया ही नहीं है लेकिन कोई दिग्गत नहीं यहां पर पी दिया है आपको 10 आएगा आप फर्मूला बीच का दूरी का भर लिजएगा कौन से बीच की दूरी तो यहां 0,0 और माइनस 6,8 के बीच की दूरी का फर्मूला भरिएगा आपका आजाएगा 10 एंसर अगरा कुशन देखिए कार्तिय तली में इस्तित किसी बिंदु 3,4 के कोटी का है इसमें ब दोनों में कोटी कौन है माइनस 4 है यहां पर हो जाएगा माइनस 4 तो अपका option A सही हो जाएगा जो एक कुस्षन है तिरभूज A, B, C के दो सिर्ष दिया हुआ है यहां पर केंद्रक दिया हुआ है एक तिरभूज हम बनाते हैं जिसमाल है कि यह पहला सिर्ष 6,4 दे दिया ह आपको माइनस 2 कमा 2 दे दिया हो तिसरा आपको नहीं दिया हो तो X कमा Y मान लेते हैं ठीक है और आपका केंद्रक दिया है यानि बीच वाला दिया है 3 कमा 4 तो इसका केंद्रक का एक फर्मूला होता है यानि केंद्र बराबर होता है केंद्रक का ठीक है X1 प्लस X2 प्लस X3 y2 x1 प्लस x2 प्लस x3 बटा में 2 और कमा y1 प्लस y2 प्लस y3 बटा में 2 ठीक है ये फर्मूला भरिएगा तो आ जाएगा यानि केंद्रा कितना है 3 कमा माइनस 4 और x1 कितना है 6 प्लस x2 कितना है माइनस 2 अब प्लस x3 कितना है नहीं पता है तो छोड़ दो अब बटा में कितना कर दो 2 उसी तरह से y1 y2 y3 निकाल करके ठीक है अकर दिजेगा और इसके बराबर एक बार 3 को किजेगा आजो y1 y2 आएगा ठीक है y1 y2 प्लस y3 y2 इसके बराबर एक बार 4 को कर जेगा तो यहां से x और y दोनों का value निकल जाएगा और आपका answer आएगा कितना 5 यहां देखिए अगला question है अगला question है अप लिखा है एक का मान निकालना है जबकि यह इतना पर सनरेख है सनरेख का एक नियम पहले बता दे रहे है माल यह की एक रेखा है यानि लाइन है इस पर 3 बिंदू है एक है1,2A उसके बासले है 3,1 उसके बासले है माइनस 2,6 अब क्या करना है कि यह A हो गया यह B हो गया संरेख का मतलब हता है एक ही रेखा पर वो है कि नहीं तो कैसे check करते हैं A,B के बीच की दूरी बीच की दूरी के formula बता है निकालेगा और फिर से BC के बीच की दूरी के formula क AB पलस BC आपका आना चाहिए यानि AB आप निकाले होंगे बीच के उद्री अब BC इन दोनों को जोड़िएगा AC को जोड़िएगा अगर ये दोनों आपको बराबर आए उस हिसाब से अपना एंसर यहाँ पे आएगा बराबर और बराबर आएगा तो वहांसे एक अभेलू हो जाएगा 4 बटा 3 ठीक है अगला कोस्चन देखेगा अगला कोस्चन है कि बिंदू ये कोई बार पुछा जा चुका है कोई जरूरी ने कि ये कोस्चन रहेगा इस बेश पर कोस्चन रहता है थोड़ा सा ध्यान से इसको समझ लिजिए यहाँ पे लिख रहे है एक दो यहाँ पे भी होता है एक दो यहाँ पे माइनस एक माइनस दो यहाँ पे भी माइनस ओन और माइनस तू यह माइनस थिरी आगे बहुत सारा होता है तो कह रहा है कि प दूसरा बक्स यह है तो यह दूतिया में आएगा अगर लास्ट वाला में आएगा तो समझ लेज़े यहां पर ऐसे होता है तो यह भी पॉलस वाला यह भी पॉलस वाला तो इस सब पॉलस इसमें होता है पुछे तो पॉलस में जाएगा एक इसमें माइनस होता है और यह वाल में और वाई होता है माइनस में पुहले पॉल्वे हुद है तो यह आप याद रखेंगे अगला कुछ से कहा लाती है तो आयसके तो जामays यह Y है, आप Y-Aक्स हमें एक लाइन खीचे, तो जब लाइन खीचेंगे तो किदर खीचते हैं, X के तरफ इसलिए उसको भूज कहते हैं, या एक्स के साइट को हम लोग क्या बोलते हैं, चाहें Y-Aक्स से इधर जाइएगा, तो भूज ही होगा, तो उसको भूज भी कहते हैं या X निर्दे सांग भी कहते हैं, ठीक है, अगला कोस्चन देखिए, 9 नमबर, 9 नमबर कोस्चन है, तिर्भूज का छेतर फल, निकालना है, उसका सिर्ष दे दिया है, तो सिर्ष तिर्भूज का छेतर फल, आपको फर्मूला पता होना चाहिए, एक बटा 2, ठीक है, और य Y1-Y2, ठीक है, यहाँ पर Y3, Y2 है, Y3, Y1 है, अब इसमें फर्मूला आप भरिएगा, यहाँ पर देखिए, तीन को सिर्ष दिया है, एक, दो, तीन, पहला वाला X1, X2, X3, यह हो जाएगा Y1, Y2 और Y3 भर के निकाल लिजेगा, ठीक है, भरने के बाद आपका जो भी एंसर है, और एक हा में दो बिंदू दे दिया, 1,1, कमा इसको समझी गई, दोनों बड़ा बड़ा एक है, 2,3, और इसको दो हिस्सा में अगर विभाजित किया जाय तो यह दो हिसा दो हो जा रहा यह तीन घुण लाईन को अगर विभाजित किया जाता है तो इसके लिए विभाजन फर्मूल लगा जाता है कितना रेशियों में इसको तोड़ा है तो 2 ratio 3 में तोड़ागा है तो M1 हो जाएगा दो और M2 हो जाएगा तीन और आपको बताया थे X1 X2 और Y2 यह तो भी वाजन फर्मूलर लागा करके आप एंसर निकालेगा तो आपका दोलते हैं इसके सीरो का लाइन यहां पर 2,3 दिया है और यहां पर 6,7 अब पूछ रहा है कि केंद्रक बीच वाला तो बताएगो लाइन के बीच में निकालने के लिए कौन से फर्मूला तो लाइन के बीच में निकालना हो तो मध्य बिंदू लाइन को कहीं से तोड़ना हो यहां मालोजी एक हिसा हो गया इत्तुरा सा बड़ा है तो तो तीन हिसा हो गया तो वहां विभाजन सुत्र अब बीच की दूरी पूरा ल इतना है लेकिन आपको फर्मुला याद नहीं करना है आपको समझना है कि हम ये दिमाग में बैठा है कैसे यहाँ समझिए अगर किसी चीज के बीच की दुरह यानि कि अगर एक लाइन है और लाइन में दो ठो पॉइंट मालो कि यहां कुछ दे दिया और यहां कुछ दे दिया पूछा जाया कि इसके और इसके दोनों के बीच के यह दूरी कितनी है तो इसके लिए फर्मूला बनाया गया है X2 में से X1 घटा लेंगे Y2 में से Y1 घटा लेंगे एक यहां पर answer यहां पर थोड़ा सा topic लिए logic चीज समझ लिजेगा हमेशा दूसरा में से पहला दूसरा पहला रहेगा दूसरा और पहला रहेगा यह दिमाग में रखेगा और हम ऐसा का मतलब क्या कुछ हम आगे आपको समझाएंगे सबमे नहीं रहेगा कहां तक रहेगा यह भी हम देखेंगे आपको तीन नमबर तक यहां समझेगा ठीक है? यहां पहले दो रहेगा फिर एक फिर दो फिर एक कैसे? यानि X2 में से X1 को इसमें से यहां जो भी नमबर रहेगा इसमें से X1 घटा लिजिएगा Y2 में से Y1 और घटाने के बाद आप इस formula पे भर के सल्ब किज़ेगा आपका बीच का दूरी कितना है पता चल जाएगा ठीके अब मद्य बिंदू देखते हैं मद्य बिंदू का मतलब क्या होता है मानने के यह line है अभी तो निकाल लिए कि बीच का दूरी कितना है लेकि निकालना होगा कि इस line और इस line के main center कहां मिलेगा center देखिए अंदाज से तो कहीं इधर उदा थोड़ा बहुत हो सकता है लेकिन formula जब लगाईएगा तो एकदाम साटिक बीच में center कैसे मिलेगा पुछेगा मध्य बेंदो निकले तो आप क्या करेंगे यानि x2 प्लस x1 देखिए formula आप किताब में देखिएगा तो क्या किये जाएगा x1 और x2 जोडेगा बटा 2 और y1 प्लस y2 बाई 2 तो क्या फरक पड़ता है x1 में x2 जोडे या फिर x2 में x1 जोडे दोनों बात तो एक ही है ठीके तो हम यहाँ पे थोड़ा सा याद करने के लिए आपको ऐसे हम बना दिये हैं ठीके पॉले x2 और फिर x1 ताकि तीन formula एक ही जैसे आपको समझ आए यहाँ अगर midpoint निकलना हो तो x1 प्लस x2 चाहिए x2 प्लस x1 और y2 प्लस y1 जोड़ करके और बट्टा 2 कीजिएगा तो क्या हो जागा यहाँ पे midpoint निकल जाएगा बट्टा 2 क्यों कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे दो ठो है यहाँ पे भी कितना है दो है इसलिए बट्टा 2 कर रहे है अगला देखिए बीभाजन फर्मूला यह आप कैसे याद रखेंगे ठीके तो इसमें भी कुछ ज़्यादा याद करनी की ज़रूत नहीं जाहिए जिबात है 2 और 1 है 2 और 1 है यहाँ पे देख लिए जो y2 और y1 है यहाँ इसको समझेगा अब इसको थोड़ा सा मिटा दे ताकि आपको समझा सके लिखिएगा यहाँ पे m1 पॉलस m2 बटा में कितना हो जाएगा m1 पॉलस m2 सेम यह लिखना है और उसके बाद इधर भी लिखिएगा m1 पॉलस m2 और फिर m1 पॉलस m2 ठीक है यह बता रहे है विभाजन फर्मूला विभाजन फर्मूला आपको इसलिए बता रहे है मानलेजे कि यह लाइन है और लाइन को हमने दो पार्ट में विभाजित का दे कोई जरूनी है कि बीच से ही है अगर बीच से बोलेगा तो मदेविंदू का formula लगाएंगे ना यह वाला, कौ Initi से भी तोट सकता है दो हिस्सा, ठीक है, तो पुछा जाये कि जिस हिसा पर तूटा है, उसका निshiftě सांग निकलेए कि यह क्या होगा, ठीक है, तो महल लिजे कि हई कुछ हिस्सा में होगा, महल ल अब देखिए इस फर्मूला को याद कैसे रखेंगे हम क्या लिखे M1 M2 M1 M2 और इधर भी M1 M2 M1 M2 आभी आपको बता है कि यहां X2 X1 तो यहां डालिएगा X2 X1 यहां Y2 और यहां Y1 ठीक है हो गया आपका भी भाजन सुत्र फर्मूला ठीक है तो उमीद कर रहे हूं कि आप तीर्भूज में तीन ठों पॉइंट यहां दिया है तीनों पॉइंट का नाम है पहला वाला X होता है दूसरा Y X, Y, 3 गो है यानि कि 3 यहां टाइप का दिया है इसलिए इसका 1, 2, 3 और Y1, Y2, Y3 रख दिया और पूछा जा रहे है तीर्भूज में केंद्र का निर्दे साहिं निकले है मैंने बीच में X, Y कितना होगा ठीक है तो केंद्र का फर्मूला ठीक है जब यह तीन गो है जब यह यह सब भर करके शल्व कीजिएगा तो आपका यह निर्दे साँख निकल जाएगा और आपका पांचवा फर्मूला है जिसको ध्यान से समझिएगा पांचवा फर्मूला इसका छेतरफल निकलना है कि तिर्भूज का यह पूरा का पूरा एरिया केतना दूर में है त्सेट एक काम किज़े यहां निर्दे सांग वाला है तो हम देखे क्या करते हैं यहां पर पहले लिख देते हैं एक्सवन एक्सटू एक्सट्री और वाई को सेट करना है तो देखे यहां पर वाई कैसे सेट हुआ है यहां पर आपको वाई इधर लिखते हैं ठीक है वाई वन लिख Y3-Y1, यानि पहली बार में लिया है, Y2-Y3, ठीक है? दूसरी बार में लिया गया है, यहाँ X2 के साइड में, Y3-Y1. और तिसरा बार में क्या लिया गया है? अब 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 यह कौन बच गया? यहीं न दोनों बच गया, ठीक है? तब पूरा का पूरा है, Y1-Y2, यानि कि यहाँ मिटा दे Y1-Y2, तो यहीं आपका यहाँ पर देख लिए, यहाँ पर फर्मूला है, ठीक है? X2-Y2-Y3, Y3-Y1 और यह वाला फिर इस से. तो उमीद करते हैं कि फर्मूला समाज में आगा, तो बिना देर की है, हम लोग चलते हैं कोस्टन के तरफ. तो यह पूरा उस लेशन से, 7 लेशन से निर्दसांग जैमिती से लिया गया है, ध्यान से इसको समझेगा, लिखा है कि बिन्दू, 3,4-3,8 को मिलाने वाले मध्य बिन्दू का निर्दसांग, यानि कि मालेजी के एक लाइन हो गया है, ठीक है? इधर का निर्दसांग 3,4 और इधर का निर्दसांग माइनस 3,8, इसके मध्य बिन्दू यानि बीच में एकदम इसका अगर बिन्दू निकालना हो कि यहां से यहां तक और यह बीच में बिन्दू कौन से होगा, तो उसका क्या फर्मूला है, तो मध्य बिन्दू का फर्म बोलते हैं दूसरा x2 तो हो जाएगा 2 4 यहां पर यहां पर 2 यह तो 3 सी 3 0 जाएगा तो च्छाएगा 5 8 और 4 अच्छार कितना होता है 12 और बटा मी हो जाएगा 2 दो च्छक 12 यानि 0 कमा 6 इसमें अगर कही एअप्शन दिया है तो option D आपका सही होगा ठीक है, उमीद कर रहे हो कि आपको समझ में आ रहा होगा और वैसे भी formula आपको याद करने का तरीका हम बता दिया है यहाँ देखिए अगला question है, इसके बीच की दूरी निकलना है अब देखिए, इसमें इस दोनों में का अंतर है यहाँ माइनस 6 है, 7 है ठीक है, और यहाँ है माइनस 1 और क्या है, 3 है दो गों यहाँ पे निर्दे सांग दिया है अब कर रहा है कि यहाँ से ले करके A और B मान लेते हैं इसको इसके बीच है, यहाँ से यहाँ तक कितना दूरी है उपर वाले फर्मूला में था कि इसके बीच वाला दूरी निकली यहाँ पर इसके मीड पॉइंट कहाँ पर आएगा मानले जी कि यहाँ पर आएगा तो यह लेकिन इस कोश्चन में है कि यहाँ से यहाँ तक कि दूरी क्या है थो यह थो а एक्स टू कितना है मइनस लगा यहां पलास में थ्री और वाइवन i y है धन यहां November ऑंपел यहां चार स्कौइर इस पचाह होटा है पचाह 5 एक선 पोट है वह फालता है चाहरच जोग का सोलब पंचीस होता है कितना 41 रूट में आपका 61 यहाँज थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहां पर अंडर रूट क्या होगा तो यहां पे तो X और Y का value तो क्या होगा, 0,0 ही होगा, और 0,0 और minus 6,8 के बीच की दूरी निकालना है, तो वही बात है, X2 में से X1 को घटाएगा, और इसमें से इसको घटाएगा, घटाने के बाद आपका answer कितना आएगा, 10 आएगा, आप formula बीच का दूरी का भर लिजेगा कौन से बीच की दूरी, तो यहाँ 0,0 और minus 6,8 के बीच की दूरी का formula भरिएगा, आपका आजाएगा, 10 answer, अगर आपको सन देखिए, कार्तिय तली में इस्तित किसी बिंदू, 3, minus 4 के कोटी का है, इसमें बताएगे तो इसमें कोटी कौन है, तो देखिए, X को काते हैं हम ल का minus 4 तो आपका option A सही हो जाएगा, जो एक question है, तिर्भूज ABC के दो सिर्ष दिया हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे किंद्रक दिया हुआ है, एक तिर्भूज हम बनाते हैं, जिसमें माले है कि यह पहला सिर्ष 6,4 दे दिया है, दूसरा दे दिया हो, आपको minus 2,2 दे दिय हो, तिसरा आपको नहीं दिया हो, तो X,Y माल लेते हैं हम, ठीक है, और आपका केंद्रक दिया है, यानि बीच वाला दिया है 3,4, तो इसका केंद्रक का एक फर्मूला होता है, यानि केंद्र बराबर होता है केंद्रक का, ठीक है, X1 प्लस X2 प्लस X3 by 2, X1 प्लस X2 प्लस X3 बट्टा में 2 और कमा y1 प्लस y2 प्लस y3 भाई 2 ठीक है यह फर्मूला भरिएगा तो आ जाएगा यहनि केंद्रा कितना है 3 कमा माइनस 4 और x1 कितना है 6 प्लस x2 कितना है माइनस 2 अब प्लस x3 कितना है नहीं पता है तो छोड़ दो अब बट्टा में कितना कर दो दो उसी तरह से y1 y2 y3 निकाल करके ठीक है कर दिजेगा और इसके बराबर एक बार 3 को किजेगा जो y1 y2 आएगा ठीक है y1 y2 प्लस y3 y2 इसके बराबर एक बार 4 को कर जेगा तो यहां से x और दोनों का वैलू निकल जाएगा और आपका एंसर आएगा कितना 5 यहां देखिए अगला कुस्चन है अगला कुस्चन है अप लिखा है एक का मान निकालना है जबकि इतना पर सनरेख है सनरेख का एक नियम पहले बता दे रहे हैं मान यह की एक रेखा है यानि लाइन है इस पर तीन बिंदू है एक है एक कमा 2A उसके बाद से है 3 कमा 1 उसके बाद से है माइनस 2 कमा 6 अब क्या करना है कि यह A हो गया यह B हो गया सनरेख का मतलब हता है एक ही रेखा पर वो है कि नहीं तो कैसे चेक करते हैं AB के बीच की दूरी के फर्मूला बता है निकालेगा और फिर से BC के बीच की दूरी के फर्मूला को निकालेगा उसके बाद से एक बार AC के बीच की दूरी के फर्मूला निकालेगा उसके बाद आप क्या खिजिएगा कि AC बराबर AB पलस BC आपका आना चाहिए यानि AB आप निकाले होंगे बीच के उधरी अब BC इन दोनों को जोड़िएगा AC को जोड़िएगा अगर ये दोनों आपको बराबर आए उस हिसाब से अपना एंसर यहाँ पे आएगा बराबर और बराबर आएगा तो वहाँ से 1 अवैलू ओ जाएगा 4 बटת 3 ठीक है अगला question देखेगा अगला question है कि बिंदू ये कॉई बार पुछा जा चुका है कोई जरूरी नहींकि ये question नहीं क्सक्ति हाए थोड़ा साद्ध्यान से उसको समाझ लएगे यहां पर लिख रहा है 123 यहां पर माइनस एक माइनस दो यहां पर भी माइनस वान और दो सतर look फोपहले में इसमें हाएंगा थी Epic –8 और दुसरा व्यास में आ रहा है तो पहिला box यह है दूसरा box यह है तो यह दूतिया में आएगा अगर last वाला में आएगा तो समझ लेज़े यहाँ पर ऐसे होता है तो यह भी पॉलस वाला यह भी पॉलस वाला तो सब पॉलस इसमें होता है पॉलस वाला पुछे तो पॉलस में जाएगा एक इसमें माइनस होता है और ये वाला इसमें पलस होता है हमेशा पहला वाला ही X होता है इसमें क्या होता है X माइनस में और Y भी माइनस में जो भी अगर दोनों माइनस में होगा तो तृतिया चतुर्थांस में जाएगा और इसमें क्या होता है X होता है पलस में और Y होता है माइनस में, पहले पॉलस लिए रहे हैं कि एक्स पॉलस में पहले होता है, ठीक है, तो यह आप याद रखेंगे, अगला कुछ से दूरी क्या कालाती है, तो Y-Aक्स से दूरी भूज कालाती है, देखिए कैसे, अगर मालेज़ें कि यहाँ पर यह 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 है, आप Y Y-Aक्स से हमें गोग लाइन खीचे, तो जब लाइन खीचेंगे तो किदर खीचते हैं, X के तरफ इसलिए उसको भूज काते हैं, यादि एक्स के साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, चाहें Y-Aक्स से इधर जाईएगा, तो भूज ही होगा, तो उसको भूज भी काते हैं, ठीक है, अगला कोस्चन देखिए, 9 नमबर, 9 नमबर कोस्चन है, तिर्भूज का छेतर फल निकालना है, उसका सिर्ष दे दिया है, तो सिर्ष तिर्भूज का छेतर फल, आपको फर्मूला पता होना चाहिए, 1 बटा 2, ठीक है, और यहां होता है, X1, Y2-Y3, ठीक है, उसके है, यहां पर Y3, Y2 है, Y3, Y1 है, अब इसमें फर्मूला आप भरिएगा, यहां पर देखिए, तीन को सिर्ष दिया है, एक, दो, तीन, तो पहला वाला X1, X2, X3, यह हो जाएगा Y1, Y2 और Y3 भर के निकाल लिजेगा, ठीक है, भरने के बाद आपका जो भी एंसर आएगा, आपे हम टिक कर दिये हैं, ठीक है, कितना एंसर आएगा, आपका 6 एंसर आएगा, इजी है, असान है, आपका बहुत असान है, बोल ला है कि, मालेजे कि एक रेखा है, और एखा में दो बिंदू दे दिया, एक कमा एक, कमा इसको समझी गई, दोनों बड़ा बड़ा एक है, 2,3, और इसको दो हिसा में अगर बिभाजित किया जाए, तो ये दो हिसा 2 हो जा रहा है, ये 3 हो जा रहा है, तो देखें, कोई भी लाइन को अगर बिभाजित किया जाता है, तो उसके लिए बिभाजन फर्मूला लगा जाता है, तो कितना रेशियो में इसको तोड़ा गय यहां देखिए अगला कुश्चन है अगला कुश्चन है यहां पर यदि बृत का ब्यास के सीरो का नियतांक दे दिया एक बृत है बृत के जो बीचो बीच लाइन कट याद है बृत में सबसे बड़ी लाइन ब्यास ही होता है इसको ब्यास बोलते है ब्यास है इसके सीरो का आन इहाँ पर 2,3 दिया है और यहाँ पर माइनस सिक्स को माइन दिया है अब पुछ रहा है कि कैंद्रक बीच वाला तो बताविये डुइन के बीच में निकालने के लिए कौनसे फरमूला तो line के बीच में निकलना हो तो मध्य बिंदू line को कहीं से तोड़ना हो यहां मालोजी एक हिसा हो गया इत्तुरा सा बड़ा है तो तो तीन हिसा हो गया तो वहाँ भीभाजन सुत्र अब बीच की दूरी पूरा line की दूरी को कहते हैं अभी मध्य बिंदू निकलना है x1 x2 by 2 और y1 y2 by 2 खिस है तो यहां जब निकलना है तो आपका answer कितना हो जाएगा 11 ठीक है तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा इस lesson के multiple choice को सुरू करने से पहले इसका basic जान ले क्योंकि देखिए basic आपका पूरा clear रहेगा तो question को समझने में 1% परिशानी नहीं होगा यानि कि इसमें आपको पूरा का पूरा 8 lesson, 9 lesson जो भी है इसका basic बता करके उसके बास से आप multiple choice कीजेगा तो exam में आपका एक भी question इस से related नहीं चुटेगा ये मेरा दावा है ठीक है देखिए यहाँ पे यहाँ पर लिखा किया इस 6 नाम को बस आपको याद करना है बस उभी line से एक sequence में कैसे sin theta, cos theta, 10 theta, cos theta, cos theta, cos theta ये 3 हो गया उसके बास ये कैसे याद रखेंगे cos sick, last में cos sick में sick आ रहा है तो फिर एक बार यहीं बोल देना है sick और फिर उसके बास से cot यानि कि sin theta, cos theta, 10 theta और ये cos sick, sick, cot ये नाम आप याद रखेंगे इन तीनों नाम को और ये तो आप जानते है sin theta बराबर होता है, lump बटा करण, cos theta बराबर अधार बटा करण, और 10 theta बराबर, lump बटा यानि जब भी पहला वाला बोले sin theta, यानि lump एक बार करण के साथ जाएगा पिर जब cos theta बोलेगा, तो यहाँ आधार एक बार इसी के साथ जाएगा, और जब 10 theta बोलेगा, तो एक बार था ये इस के साथ, एक बार ये था इस के साथ, आधार वाला आर 10 theta में यह cod हट जाएगा और lamb और आधार साथ में आजाएगा ठीक है? और इसे का ulta यह cost contexts होता है जब पूछा जाएगा 3 के बाद cost थिटा तो sign का ulta होता है यानि कि sign को ulta करे 2021 term cot यहिक और यहां लुको count थिटा यहां पे में लंब अब देखें यहां पे यहां पे भी टी है और यहां पे भी टी है तो यहां देखेंगे तेन कोट का उल्टा होता है इसलिए उल्टा हो गया है ठीक है यहां तक आप समझ रहे होंगे और यह चीज हमें इसा के लिए याद कर लेजे कोहीं भी अगर आप लंब देख है का दिया है जिसमें लंब भी है और कण भी है यह आगे के लिए काफी important रहेगा अब देखिए हम बात करते हैं यहाँ पे formula कितना important है इस बार आपके exam में सबसेदा formula से question रहेगा और वो कैसे रहेगा आप ध्यान से देखिएगा यहाँ से formula कैसे बनेगा एक formula होता है sin theta into cos theta is equal to one होता है यह formula कैसे आता है तो देखिए यहाँ पे logic द्वारा आप समझेगा कैसे आता है यहाँ पे line से जब याद होगा sin theta cos theta ten theta cos sec cot इन तीनों को यह वाला तीनों को उठा करके यहाँ side में रख देंगे यहाँ उठा करें क्या करेंगे side में यही और यही तीनों को उठाके रख देंगे और बीच में खाली multiply लगा है तो यह formula बन जाएगा वन अब देखिए trigonometric में तिरकोड मीति में कहा जाता है 30-32 लगवग formula आता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं यह बहुत असान होता है इसी से सब बनता है अगर हम पहला question उठाएं यहां पर लिक रहा है sin theta into cosec theta देखिए इससे कैसे cosec इससे किस तरह से formula बनेगा अगर हम बोले कि यहां से sin theta बराबर क्या होता है तो जिसका value निकालते हैं उसको अलग रखते हैं अकेले छोड़ते हैं याद रखिएगा जिन्दगी में अगर अपना value बनाना हो तो आपको अलग हटके चलना पड़ेगा यहां अगर sin theta का value निकाल theta हो जाएगा देखिए इसी से बन गया यह भी आपको formula याद करनी की जोड़त नहीं है लाइन से लिख दीजेगा तीनों को उठा के यहां पर कर दीजेगा बीच में आप multiply लगा दीजेगा value हो जाएगा अगर यहां से आपको cos theta निकालना हो तो यहां पर इसको यहीं पर अ यह गुड़ा में इधर आगा तो भाग में हो जाएगा एक बटा सेक बचेगा और सेक ठीटा निकलना हो तो इधर लाइए तो क्या हो जाएगा एक बटा कॉस हो जाएगा ठीक है वैसे ही 10 है आयाद रखिएगा साइन कोसिक का उल्टा होता है यानि सबसे बड़ा इन तीनों में अगर चारों पूरा छे है और छे में सबसे बड़ा होता है तो कौन होता है कोसिक का वर्ड बड़ा होता है तो यह पहला वाला का ही उल्टा होता है ठीक है और यह T है तो यह इसका उल्टा होता है इसमें और यह बीच में बच गया जो बच गया वो एक दूसरे का उल्टा होता है तो उम्मीद कर रहे हो कि आपको समझ में आ रहा होगा ठीक है साइन ठीटा कोस्टेटा अब देखिए इसमें एक और फर्मूला काफी इंपोर्टेंट जो आपको याद करना पड़ेगा इसको सेक स् पर्मूला सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है और इससे तो बहुत सारे कोस्टन पूछे जाएंगे देखिए कैसे यहां पर इसको मिटा देते हैं समझिएगा यहां पर यह जो कोस्टन है इससे पूछे जाएंगे पूछ देगा आपको सेक स्कॉर्टीटा माइनस टेन वा बराबर का होता है तो आपको अभी बताएं ठीक है कि जिसका वैलू निकालना उसको अलग छोड़ते हैं इसका अगर वैलू निकालना इसको यहीं पर रखिये बाकी सब को बराबर के उधर बेजिए तो यह वन है माइनस में इधर जाएगा तो यह पॉलस में टेन स्कॉर् बोले हैं कि सिर्फ सेख ठीटा निकालना इस का मतलब कि एसको यह भी हटाना है एसकोईर है बराबर के उधर जाता है तो किसमें बदल जाता है रूट में बदल जाता है तो अंडर रू जायेगा ठीक है 10 स्कॉर्वर ठीक है फिर अगर रूट आयेगा इधर ना तो फिर य जाएगा इसकोईर का मैं बराबर के उधर जाने के बाद या नहीं अपना घर छोड़ने के बाद ठीक है इसका पावर बढ़ जाता है आप लोग देखेंगे छोटे बचे जब घर में रहता है तो अपने पेरेंस के पास इतना सरीफ बन के रहता है जैसे पता ही नहीं कि वह क कहता है कि सब मेरा है सब कहता है कि मेरा है यानि कि यहाँ पर अपना बच्पना शुरू कर देता है इसी तरह से अगर यहाँ पर यह निकलना हो तो इसको आप भेजिएगा इससे आपको बहुत सारा फर्मूला पुछा जाएगा और एक और सबसे इंपोर्टेंट आपका फ formula देते हैं जो आपके exam में पूछा जाए अब हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में चर्चार कर ले कि इससे related भी बहुत सारा question पूछता है यहाँ देखिए कैसे यहाँ पूछ सकता है sin 90 minus theta यहाँ देखिएगा यह plus का symbol बना रहा है इसमें होता है all positive वैसे यह 12 में पढ़ना है आपको अभी नहीं पढ़ना है ठीक है all positive है नहीं सब इसमें plus होता है तो sin 90 minus theta sin cos में बदल जाता है cos theta होता है आग cos तब होगा तो sin में बदल जाता है cos 90 minus theta sin theta आप याद रखिएगा 10 90 minus theta क्या होता है तो 10 का उल्टा होता है इसमें वो उल्टा चला जाएगा 10 का होता है cos theta ठीक है वैसे यहाँ पर हो जाएगा cos एक 90 minus theta तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वो तो कॉट कॉसिक हो तो सेख और सेख नवे माइनस ठीटा हो तो कॉसिक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये आपके एक्जाम में कई बार पुछा जा चुका है, multiple choice के रूप में, कि 10 नवे माइनस ठीटा क्या होता है, और option में सब दिया रहेगा, तो 10 नवे माइनस ठीटा 10 का उल्टा कॉट होता है, ये आप दिमाग में बठा लिजिए, अब हम लोग चलते हैं question के तरह, first question हम लोग यहाँ पे देखेंगे, लिखा है यहाँ पे 6 ठीटा बरावर 13 बाई 12 याँ थर्टीन बाई 12 दिया है, यहाँ पे हो जाएगा, कॉण हो जाएगा 13 और 1000 हो जाएगा 12, यह और यह पता हो तो यह निकाल सकते हैं, जब यह निकालेगा root करके 13 का square माइनस 12 का square, तो यह हो जाएगा 13, 13, 169 माइनस 144, यह हो जाएगा, पूरा का पूरा 25 इसका वर्णोल होता है 5, यानि कि एक तिरभूज में पूरा का पूरा, अगर ये 13 था ये 12 था तो यह आजाएगा 5, अब पुछा है, co-ththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththththt ना इस formula से current वाला से और उसके बाद से अलग-अलग किस कोई भी परकार का question बन जाएगा अब देखिए अगला question है question क्या ही एक formula है ध्यान से देखिए 1 plus 10 square क्या होता है तो 6 square होता है वैसे real में formula होता है 6 square theta minus 10 square theta बराबर 1 तो यहां से 6 square theta से बराबर क्या होता है 10 theta minus में इधर आएगा तो हो जाएगा प्लस में 1 plus 10 square theta हो जाता है यानी 10 square 1 plus 10 square theta बराबर क्या बच गया से 1 square theta आपका भी option सही हो जाएगा वैसे आप formula में देखें है कॉसिक निकलना होती होता है 1 by sin theta अगला question है यहां पर यह भी गौर से देखिएगा यहां ऐसे question दिया और इसका मान निकालने को बोला है यहां उसे sin theta बराबर हो जाएगा एक ऐय आ जाएगा तो बटा में जाएगा 2 एक बटा दौदक इसका होता है formula तो साइन में एक बटा 2 यहां 1-2 hypoc tico sin 30 का मान होता है यह लमबटा कहँँच तो यहांपे हो जाएगा साइन ठीटा बराबर साइन 30 यह आपको हम समझा दिए हैं और साइन से साइन कर गड़िया ठीटा बराबर कितना हैं 30 टीटा याद रखिएगा 30 बीग्र lesson यहां पे होता है है यहाँप समझ में आया होगा आपका हो समझ में होता है साइन ठीटा भटकोश lados को छीटा और पालस वन भटक्व होता है क्या मणभा कॉष्ट हीटा वैसे इसमें नगके और वेलू भर लें के बात से यह सब और तर यहां यहां मेंअग डो ठीक है आप अपना देख लीजिएगा क्योंकि यह बहुत लंबा जाएगा अगला कुस्टन देखिए यह भाभी बताया थे किस टाइब का होगा एक सबसे पहले तिरभूज सबस्क्राइब प्लस में बंदर का सक्वाइर आठ सकíst दोल जोडेंगे तो यहँ पितना हो जाएगा एक सब्सक्राइब 202 हो जाएगा यह किसका ब्राइब होता है कॉसेगथ थीटा कॉसेगथ होता है क्या क्रण कॉर्ण बटा लंब होता है यानि 17 बटा आपका 8 हो जाएगा कॉर्ण बटा लंब आपका ए अप्सन सही होगा अगला कुश्चन है यादि A और B दोनों नियून कोड़ है यानि 90 डिगरी से कम है तो एक तिरभूज बनाईए A और B 90 डिगरी से कम है तो साइन A बराबर क्या ह कॉस B है तो A पॉलस B निकाल ला है तो आप निकाल लेजिए माल लेजिए कि यह माल लेते हैं A यह माल लेते हैं A यह माल लेते हम C ठीक है और यहाँ पे यह दोनों क्या है दोनों आपस में बराबर दिया है तो यहाँ से हम ऐसे भी तो निकाल सकते हैं साइन ठीटा साइन ह साइन से साइन कर जाएगा यहां यहां बी दिया है यह बराबर यह जाएगा 90 माइनस भी यह माइनस में इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा तो यह पॉलस भी बराबर 90 डिगरी ठेक है आपका option यहां पे कौंसा साही हो जाएगा तो देखिये आपका option यहां पे सी साही हो जाएगा इस टाइप का question को थोड़ा सा इसको गवर से देखेंगा लिए इस question में क्या important है कभी फी अगर बटा में इस टाइप का question दे और वो ना 30 दिगरी भी नही हो साट डिगरी भी नहीं हो 90 डिगरी भी नहीं हो 45 डिगरी भी नहीं हो इस सब छोड़ करके और कोई दूसरा नंबर दे इन दोनों का योग देखना हमेशा 90 देगा इन दोनों को जोड़ा जाएगा तो हमेशा 90 आएगा और बटा में दिया हो ध्यान से देखिएगा अगर बट में दिया हो तो गोड़ं में तो फिर इन सब्सक्राइब दिमाग में हो इसलिए धिमागा इंटमें स्क्राइर होता इसलिए वह ओसंती सब्सक्राइब दो का जैए में और पर अजए के jugarस जात पर डाइरेक्ड सकते हैं यहां पर कॉर्ट को अब माइनस 49 बठाइब कॉर्ट फुर्टी ओन कोड़ का होजाएगा 41 आप बाटा में कितना कर जाएगा यह वही बचेगा बहुत तरीका से दो तरीका बनता है पहले यहां लोग लिखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे भी बतायाते हैं 10-49 ठीक है और बटा में कॉट लिखते हैं फोटी वन और यह टेन अबब्य माइनस ठीटा लोग करते हैं तो क्या होता है कोट घटाने पराता है फोटीवन नीचे भी फोटीवन तो कड़ जाता है ऐसे भी सही है ठीक है तो आपका वान एंसर हो जाएगा अगला कोचन सेम हो ऐसे ही है फिर दे दिया है दो ठो बैलू तीसरा पूछ रहा है तो फिर एक मनाईएगा तिरभूज और साइन ठीटा होता है लंब बटा कॉन या जब 289 में से आप 64 घटाएगा तो आपको देखने को मिलेगा दोसौपचीज कितना मिलेगा दोसौपचीजD निकलना है इक होता है घटा हो जाएगा एधार रव सब्सक्राइब करें कि आपको समझ में आ रहा होगा अगला कुस्चन देखिए अगला कुस्चन यहां पर है यह बोले ना कि सब्सक्राइब करें यहां पर 95 में से 45 घटाने पर बचेगा तो 45 ही होगा बात तो सेम है ठीक है यहां पर एक काम करते हैं बना भी लेते हैं 45 है और यहां हो जाएगा साइन में बतान साइन 90 मायनस मायत तैलिस कितना होता है बात तो वह होता है कितना साइन 45 ही ऊगा अपका ऐतास के जीरो एन्सर बटा में इनी साइन टु ये बराबर हो जाएगाấu माइनस मे वहया है तो फिर साइन क्या होगा एक बटा ये बाटाम आजाएगा नीचे दो किसका मान साइन के टर्म実 होता है तो यानि कि यहां पर देखिएगा एक दो रूट फीर एक बड़्टा दू होता है साइन 30 कमान ठीक है तो यहां लिखेगा साइन 2A बराबर साइन 30 साइन से साइन कट जाएगा तो 2A बराबर बचा 30 2 से कटेगा तो यह 15 हो जाएगा यह बराबर आया 15 डिगरी एक कमान कितना आया 15 डिगरी अगला कोशन है यह इसमें काम किजिए दोनों मैं 9 मिल रहा है और यहां अगला कोशन कैसे है ठीटा कामान निकलना यह भी काफी असान है इसको पहले बट्टा में भेज़ दिये तो इधर हो जाएगा sin 2 theta is equal to root 3 by 2 यह किसका मान होता है sin के term में तभी तो sin से sin कटेगा तो यहां देख लिजेगा यह एक formula बता है हम यानि sin theta होता है root 3 by 2 sin 60 का मान होता है यहां पर sin 2 theta बराबर sin 60 sin से sin कट जाएगा यहां हो जाएगा 2 से कटा हो गया तो ही कितना होगा 30 theta बराबर 30 डिगरी आएगा ठीक है यह आपका option a सही है अगला यह तो formula आप जानते है sinus को theta plus causes को theta क्या होता है one होता है यहां पर one day दिये हैं by mistake यहां पर one ही आपका answer होगा अगला question देखे अगला question यह आपके book का question है बहुत ही important है ठीक है a b c एक तिर्भूज है और आप जानते हैं कि तिर्भूज के तीनों कुणों का यह कितना होता है 180 degree होता है तो कह रहा है sin b plus c by 2 बराबर किसके बराबर है तो cos a by 2 के बराबर है यह आप question में पढ़े होंगा नहीं तो आपको फिर देखना पड़ेगा a plus angle b plus angle c बराबर 180 degree फिर यहां दो दो तरफ दो से भाग देने पर तो यहां पर देखिए b plus c साथ में है तो एक बार b plus c को साथ में किजिए a plus इतना को अलग अलग कर देजिए यानि मेरे कहने का मतलब है कि angle a को अलग कर देजिए ऐसे angle b plus angle c साथ में रखिए बर्टा 2 यहां 90 कटा था यहां पर प्लस में इधर आएगा तो हो जाएगा माइनस में तो इधर बचेगा angle b plus angle c बटा 2 और बर्पर 90 माइनस a by 2 दोनों तरफ आप साइन से गोणा किजिए गा तो यहां भी साइन से करना पड़ेगा यहां देखिए साइन 90 माइनस ठीटा होता है कॉस्टी तो को साथीटा के जगापर एवाई तो आई यह चीज तो आपके कोस्टन में यहां दिया है ठीक है यानि कॉस्टन इंपोर्टेंट है कई बार पूछा गया ध्यान से देखिए गा यहां साइन ठीटा पर आपर कॉस्टी यहां सब्स में तो ठीटा पलस ठीटा बराबर नवड़ी एक ठीटा एकिटीता कितना ठीटा ठीटा तो ठीटा बराबर नबबब्य बीघ्री और यहां कटाएगे गातो होगा 45 ठीटा बराबर 45 एक प्लू wildlife निएक यहां अगला कुष्च्छन धेक्या कुस्ट अपर कॉस्ट हो कोई भी मान यह निकल रहा है और जीरो में गुणा करने पर उसका सब का भेलो जीरो हो जाएगा आपका एंसर हो जाएगा यह सई तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आगा फिर देखते हैं अगला लेशन देखिए यहां पहला कोस्टन है और काफी इंपोर्टेंट हो इसी को लेकर के मल्टीपल चोईस के रूप में आए देखिए गौर से देखिएगा यह आपको कुस्टन तभी बनेगा जो आपको फर्मूला कुछ हद तक आपको रिमेंबर रहेगा जैसे कि साइन ठीटा बराबर होता है अधार बटा कंड और टेन ठीटा बराबर होता है लंबा है तो लंब है नीचे वाला आधार है और यह है कंड अब देखिए जब ही पुछे साइन ठीटा बराबर तो पहला लंब बटा कंड यानिक यह वाला एक लाइन कंड के साथ चला जाएगा निए लंब बटा कंड हो जाएगा फिर अगर कौस्ट ठीटा पुछा लंब बटा अधार हो जाएगा अगर यह आपको फर्मूला पता है तो यह बन जाएगा और देखिए यदि किसी उर्दवार्द अस्थम्ब की उचाई अगर कोई अस्थम्ब है बहुत बड़ा उसकी उचाई जमीन से अस्थम्ब की छाएं के लंबाई की तीन गुनी है त तो यह सूरज जब फोकस मारेगा तो इस खंबे का परचाई आगे बनेगा अगर हमारा परचाई कहा बनता है अगर पीछे से सूरज मारेगा फोकस तो आगे हम लोग का परचाई बनता है वैसे यहां से अगर सूरज फोकस मारे तो परचाई आगे बनेगा तो यह जाएगा बताए कि यह कितना डिगरी पर यह यहां एंगल बन रहा है उन्याइन कोण तो आप यहां सोच सकते हैं कि कौन से फर्मूला में लंब और आधार क्या क्या दिया है इसमें लंब दिया है रूट तीन एकस और आधार दिया है एकस तो किस फर्मूला में लंब और आधार है आपका एकस इशे यह कट जाएगा तो बचेए गठेगा टेंau 2 यहाप देख सकते हैं कि São आहे हैं सब्सक्राइस अग्ला कोस्ट्रिक तोड़ा सा दिमाग लगाना है देखिए कर रहा है यदि एक उदागर खंब यानि उपर के तरफ खंबा की उच्छाई यह जो खंबा है इसकी उच्छाई उसकी भूमी के तरफ च्छाया कहां बनेगा नीचे इस दोनों बराबर है भाई कोई सूरज जैसे कंडिशन में यहां पे फोकस मारता हुआ कि छा होता है यहां बराबर एक ऑब बताइए यहां बच्छाई है कितना ठीटा बराबर 45 डिएरी अगला यहां पे क्या हो जाएगा अपका option सही दो number अगला question देखिए फिर यही सूरिया वाला ही सब है सूरिया का unnain कुण यहाँ पर पता करना है जबकि सीधे खंबे की छाया यानि कि खंबा का यह खंबा हो गया इसका छाया खंबा का छाया और यहाँ पर इसकी खंबा के उचाए यह दोनों आपस में बराबर है सेम question तो बात वही है जब यह x मानोगे तो यह भी कितना हो जाएगा x है क्योंकि बराबर है कुछ भी मानिये बस बराबर होना चाहिए ठीक है एक मानिये दो मानिये बात एक ही आएगा लंब और अधार किसमें आता है 10 ठीटा बराबर होता है लंब लंब है x अधार हो एक से एक बारे में कटेगा फिर यह एक 10 45 का मान 10 से 10 कट जाएगा और बचेगा 45 से अपका एंसर B हो जाएगा इस question को हम लोग deeply समझेंगा यह देखे एक इस तरह बनेगा question यदि किसी सूरज का जुकाओ पहले 45 डिगरी पर था पहले मान लिजे कि ऐसे हम एक figure बना दिए और यहाँ पर सबज़े नबे डिरी यहाँ सूरज है तो यहाँ जब जुका है तो पहले यहाँ पर 45 डिरी के कोण बनाता है थोड़ा सा और यह ऊपर उठेगा तो परचाई जाहिद सी बात है तो यह पीछे आते जाएगा तो यहाँ से आया है तो एक बार होगा है 60 डिरी के कोण बनाए तो जब यहाँ से 45 पहले था फिर यह 60 डिर अपर बनाए तो इसका छाया 50 मीटर घट गया है ठीक है तो पूछा जा रहा है कि इसकी उचाई कितनी है यानि कि मिनार की उचाई निकालना है X का मान तो हम एक काम करते हैं पूरा को इसको X मानते हैं ठीक है नीचे का बेस ABC में BC बराबर मानते हैं हम X और निकालते हैं 10 कितना 1045 निकालते हैं एक काम करेंगे जब हम 10.45 निकालेंगे, 10.45 तो कितना होगा, 10.45 अपका हो जाएगा लंब, यानि A, B, बटा में कितना होगा, B, C, यहाँ 10.45 एक होता है, और A, B तो नहीं पता है, तो छोड़ दिजिया, B, C को माने है, X, जब तिर्चा-तिर्ची गुणा किजिएगा, तो X बराबर हो जायाए आपका, A, B, A, B कितना हागया, X आगया, ठीक है, इसको दिमाग में हम लोग रखेँगे कि A, B कितना हागया ہے, X आगया है, इसको थोड़ था हम Erase कर दें, A, B बराबर आपका X आया है, यानि ऊपर यहाँ लिख देते हैं A, B, इसको थोड़ था हम 1060 का फर्मूला लगाते हैं 1060 बराबर होता है लंब बटा आधार तो बताई है पूरा अगर हम एकस माने तो पूरा एकस लाइन में से यह पूरा एकस लाइन जो है इसमें से यहां से पचास हम घटा दे तो कितना बचेगा एकस माइनस पचास ठीक है तो यह हो जाएगा 60 था, यहांपे एक्स माइनस 50 था और यहांपे था आपका एक्स तो 1060 बराबर एक्स बट़धा 1060 का मान होता है रूट 3 बराबर एक्स बट़धा एक्स माइनस 50 तिरशा 다िरशी गुणा कीजीएगा तो आपका होगा कितना इसमें दोनों में गुणा किजिएगा तो होगा आपका root 3 x minus 50 root 3 आप बट्टा में x एक जात को एक जात किजिए x वाले को इधर लए और इसको इधर भेजिए तो यहां हो जाएगा root 3 x minus x बराबर 50 root 3 यह minus में इधर जाएगा तो plus में हो जाएगा इन दोनों में से x common ले लेजिए तो जब आप x common लेंगे तो यहां समझिएगा पहले थोड़ा से इसको हम erase कर दें क्योंकि इसकी जरुवत हमको नहीं है ठीक है after erase यह क्या होता है देखते हैं इसको साफ कर दें उसके बाद से यहां समझेंगे देखे यहां पर क्या हो जाएगा x यहां जब root 3 कमल लेंगे तो यहां पर हो जाएगा x कमल लेंगे तो हो जाएगा root 3 minus 1 और यह हो जाएगा 50 root 3 यहां x बड़ाबर हो जाएगा 50 root 3 बटा में root 3 minus 1 जब ऐसे condition हो तो इसका करिशनलाइज करते हैं यानि पर में करण करते हैं तो माइनस यहां पर है तो उपर सब पलस हो जाएगा और इसको जब आप सल्व किजिएगा तो आपका option number D आएगा यहां D option होगा अगला question देखेए अगला question है ध्यान से समझते चलेगा यदी एक उचे खंबे की प्रित्वी की छाया ठीक है 2 root 3 meter लंबाई का है तो सुर्य का उनायन गुण ऐसे figure बनाते हैं ठीक है और यहां पर यह कितना है एक 6 meter उचे खंबे की प्रित्वी की छाया प्रित्वी पर छाया होगा इसकी छाया की लंबाई इतना बना है तो इसका उनायन गुण 6 meter यह हो गया अब प्रित्वी पर छाया बना है 2 root 3 तो पुछाएं यहां कूण कितना बनेगा तो बताइए यह लंब और आधार किस फर्मूला में आता है 10 ठीटा बराबर होता है 6 बटा 2 root 3 हो जाएगा अब 10 यहां पर देख सकते हैं यहां थोड़ा सा को कटे तो 2 ती आई कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा 10 60 बराबर होगा 3 root 3 10 60 बराबर होगा क्या हो जाएगा एक मिनिट इसको थोड़ा सा हम erase पहले कर ले 10 60 अगर निकालना है हमको तो उपर से हम हटा दे इसको और इसको थोड़ा सा कम कर ले ऐसे हो जाएगा अब देखिए यहां पर हो जाएगा आपका 10 60 बराबर हो जाएगा 6 बटा root 3 2 ती आई 6 हो जाएगा जब 3 बटा root 3 है तो इसका परमे करण होता है ऐसे तो यह जाएगा 3 root 3 बटा 3 3 से 3 कर जाएगा यानि आपका हो जाएगा 10 ठीटा यहाँ पर है 10 ठीटा बराबर होगा आपका root 3 root 3 किसका होता है 10 60 का होता है 10 60 का 10 से 10 कर जाएगा ठीटा बराबर आएगा आपका 60 ठीटा कितना जाएगा 60 अब देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपोर्टेंट सब क्वेश्चन है यहां कह रहा है कि 6 मीटर एक 6 मीटर उचे ब्रिक्स का छाया 4 मीटर लंबा है ठीक है और यहां पे दे रहा है कि अगर आपका क्या है परछाहिं हैं यानि 6 मीटर आपका ओरिजनल खंबा है तो यह बताए रिसयो के हिसाब से अगर देखे थो यह यह इनल की लंबाई है तो उसी हिसाब से मतलब पेंड की लंबाई है और यह उसकी चाया की लंबाई है तो इसमें भी जो है कांब Toh深्छ चाया की लंबाई 50 उपर रखिए यहां नहीं पता है original लंबाई कितना है तो X रखिए यहां कटाईएगा आप तो कितना होगा यहां पर दो दूना चार और दो तियाई 6 होजाएगा 2 से कटाई है यह होजाएगा 50 जब 25 हो जाएगा जब क्रो similarity किजिएगा तो होजाएगा X बराबर 775 यानि कि यह कितना original लंबाई था और यह चाया उपर वाला दोनों चाया और यह वाला लंबाई है तो X बराबर कितना है 75 आपका अप्शन 20 सही है ठीक है ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है अगला कोस्टन है यह कोस्टन थोड़ा सा बड़ा है ठीक है आप खुद कोशिस कीजिए का बनाने को थोड़ा समझा देते हैं दो खंबा 6 मीटर 11 मीटर उचा है ठीक है एको मानलेजे के 6 मीटर लंबा है और एको 11 मीटर लंबा है दोनों तो जमीने पर से रहेगा ठीक है यदि उनके पाद बिंदू यानि नीचे की बिंदू के बीच की दूरी है सेम हो यानि 12 मीटर हो नीचे वाला कितना हो यहां से यह था लाइन एगार तो जब यह चो तो यह भी चो हो जाएगा तो यहां से यहां तक की लंबाई कितनी होगी तो यहां से यहां तक की लंबाई हो जाएगा पूरा है एगारा एगारा में से यह चो चल जाएगा तो बचेगा पांच अब बताए यह वाला पांच यह बारा दिय करेंगे तो हो जाए कितना 179 का वर्गमूल होता है 13 यह आपका option इसमें 13 कहां दिया है तो सी में दिया है तो यह सही हो जाएगा ठीक है अगला question देखिए अगला question है एक मिनार से 100 मिटर दूर इस्तित बिंदु पर मिनार का 99 कोड़ बन रहा है तो मिनार की उचाई निकालिए सपोज मान लिए कि एक पर करका हमने बना लिया आपका मिनार मिनार का मतलब एक कोई भी उचा वाला चीज बना लिए यहां से 100 मीटर दूरी पर मिनार का एको 9 कोड बन रहा है 9 कोड यहां 60 डेगर कितना मीटर दूरी पर 100 मीटर तो बताए मिनार यह कितना उचा है तो अब आप सोचिए यहां कौन सा फर्मूला लाएगा देखिए हम आपको बताए थे कि यह दिया है और निकालना यह है तो जिस चीज का नाम रखेगा ठीके वह यह फर्मूला लाएगा तो देखिए तो लंब का एक नाम ले रहा है कि यह निकाली यह आई यह 100 दिया है दूर का नाम तो लंब और अधार का नाम लिखा है तो यह किस फर्मूला में होता है, 10 के फर्मूला में होता है, 10 ठीटा बराबर लंब बटा अधार, तो यह 60 दिया है, तो ठीटा के जगए 10, 60 बराबर लंब नहीं पता है, तो X मान लिजेगा, अधार है 100, अब अब अधे 10, 60 का मान कितना होता है, तो 10, 60 का मान आपका होता है root 3, ठीक है, अब बराबर में x बट्टा 100, जब बीच में बराबर तो 33-33 का होता है, गुणा तो हो जाएगा, 100 root 3 और यहाँ पे हो जाएगा x, x बराबर 100 root 3 आपका answer आएगा यानि कि लंबाई आपका ये first number सही है, ठीक है, अगला question देखिए, अगला और last question जो काफी important है, ये 9 lesson के हिसाब सहब का पूरा का पूरा 9 question VVI है very very important है, अगला question है, किसी मिनार की उचाई 10 meter, मने उचाई है कोनों दिवालो कर उचाई कितना है 10 meter है, जब सूरज का उन्यान कुण 45 degree है, यहाँ पर मने जी कि यह 10 है, इसका उन्यान कुण कितना है 45 degree है, तो मिनार की छाया की लंबा यह वला निकलना है, अब फिर वही बात एक तो यह दिया है, इसका नाम रखा और एक इसका नाम रखा, तो इस दोनों नाम किस में एक होता है, यहाँ पर हो जाएगा 10 बटा यह बराबर है, एक स्तीर चातरी चे कुणा तो एक सब्सक्राबर क्या आजाएगा 10 ठीक है, यहाँ पर एक सब्सक्राबर दस यहाँ छूट गया है, ऐसा लग रहा है यानि कि आपका 45 यहाँ पर सब्सक्राइब कर लें तो फिर मिलेगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन